अंडे खाने से आपको कई तरह के फायदे मिल सकते हैं, मगर ज़्यादा मात्रा में अंडे खाने का मतलब है शरीर को बीमारी की ओर लेकर जाना। दरअसल ज़्यादा अंडे खाने से कई स्वास्थ्य समस्या पैदा हो जाती है और यह सभी आपको अंडे कम खाने के लिए मजबूर कर देती है। और आज के इस वीडियो में हम इन ज़्यादा अंडे खाने के पंद्रह बड़े नुकसान के बारे में ही बात करेंगे, मगर उससे पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दे। आइए वीडियो में आगे बढ़े। नंबर एक, कोलेस्ट्रॉल बढ़ना। अगर आप अंडे की मात्रा ज़्यादा खाते हैं तो यह अच्छा नहीं होता है। दरअसल दोस्त, अंडे की जो जर्दी होती है उसमें उच्च मात्रा में कोलेस्ट्रॉल होता है और एक बड़े अंडे में लगभग एक सौ छियासी मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल होता है। आपको बात दें कि अधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल का सेवन रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ा सकता है, जो धमनियों में प्लाक बन सकता है और हृदय रोगों का जोखिम बढ़ा सकता है, जिसके कारण से आप हृदय रोगों के शिकार हो सकते हैं, जो कि एक सामान्य बीमारी नहीं है बल्कि बड़ी भयानक बीमारी है। तो अंडों का सेवन कम कर दे। नंबर दो, हृदय रोग का जोखिम। वैसे तो आज के समय में कई लोग हैं जो कि हृदय की बीमारी से परेशान हैं, मगर आपका बीमार होना हमारे लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि आप मेरे अपने जो हो। इस कारण से मेरे कहने पर अंडे कम खाया करो, क्योंकि अंडे में ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल होता है। और आपको बता दें कि उच्च कोलेस्ट्रॉल स्तर से धमनियों में प्लाक जमा हो सकता है, जिससे रक्त का प्रवाह बाधित हो सकता है और दिल का दौरा या स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। ज़्यादा अंडे खाने से यह जोखिम बढ़ सकता है। वैसे अगर आप कम मात्रा में अंडे खाते हैं तो ज़्यादा मात्रा में कभी न खाएं। नंबर तीन, वजन बढ़ना। वैसे अगर आप वज़न को बढ़ाना चाहते हैं तो ज़्यादा अंडे खा सकते हैं, मगर वज़न को कम करना है या फिर पहले से ही ज़्यादा वज़न है तो अंडे कभी भी ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। दरअसल दोस्त, अंडे कैलोरी का अच्छा स्रोत होते हैं। अगर आप कैलोरी की मात्रा को नियंत्रित नहीं करते हैं और व्यायाम नहीं करते हैं तो ज़्यादा अंडे खाने से वज़न बढ़ सकता है, मगर यह वज़न बढ़ने तक ही सीमित नहीं है, बल्कि वज़न बढ़ने से अन्य स्वास्थ्य समस्याएं जैसे कि मधुमेह, उच्च रक्तचाप और हृदय रोग हो सकती हैं, जो कि आपके लिए सही नहीं है। तो अपना ख्याल रखें और अंडे कम खाना शुरू करें। नंबर चार, एलर्जी। वैसे दोस्त आपको बता दें कि अंडे ज़्यादा खाने से आपको कई बार एलर्जी भी बन सकती है, क्योंकि कई लोग हैं जिनको अंडे खाने से एलर्जी होती है। कई बार यह एलर्जी गंभीर हो सकती है और त्वचा पर रैश, सूजन, पेट में दर्द, उल्टी या एनाफिलेक्सिस जैसी गंभीर प्रतिक्रियाओं का कारण बन सकती है, जिसके कारण से अगर आपको पहले से एलर्जी है तो अंडे कभी ज़्यादा न खाएं।
नंबर पाँच, डायबिटीज़ का खतरा। वैसे मेरे एक सहयोगी डॉक्टर ने कहा कि अंडे ज़्यादा खाने के कारण से लोगों को आजकल ज़्यादा डायबिटीज़ का खतरा हो रहा है। और जब मैंने अध्ययन किया तो पता चला कि रोज़ाना एक से ज़्यादा अंडे खाने से टाइप दो डायबिटीज़ का जोखिम बढ़ सकता है। हालांकि इस पर अधिक शोध की आवश्यकता है, लेकिन अगर आप मधुमेह के जोखिम में हैं तो अंडों का सेवन सीमित करना बुद्धिमानी हो सकता है, वरना खतरा ज़्यादा हो जाएगा और आप गंभीर स्थिति में पहुंच जाएंगे। नंबर छः, लीवर की समस्या। वैसे ज़्यादा अंडे खाने से लीवर भी खराब हो जाता है। दरअसल अत्यधिक प्रोटीन युक्त भोजन लीवर पर अतिरिक्त दबाव डाल सकता है। लीवर को प्रोटीन को तोड़ने के लिए अधिक मेहनत करनी पड़ती है, जिससे लीवर में सूजन या फैटी लीवर जैसी समस्याएं हो सकती हैं। वैसे कई लोगों को लीवर से जुड़ी पहले भी समस्या होती है, तो उन्हें तो कभी भी ज़्यादा अंडे नहीं खाने चाहिए। मैं तो कहूँगा कि उन्हें बंद ही कर देना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य है तो सब कुछ है। नंबर सात, किडनी स्टोन। यह एक ऐसी बीमारी है जो कि दस में से हर सात घर में मिल जाती है और इसके होने के कई कारण होते हैं, जिनमें से अधिक अंडे खाना भी एक होती है। दरअसल अंडों में उच्च प्रोटीन होता है, जो शरीर में यूरिक एसिड के स्तर को बढ़ा सकता है। उच्च यूरिक एसिड किडनी स्टोन का कारण बन सकता है और यही कारण है कि मैं अंडे कभी खाना तक नहीं चाहता हूँ। नंबर आठ, हाइपरविटामिनोसिस डी। वैसे आपको तो पता ही होगा कि अंडों में विटामिन डी होता है, जो एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। हालांकि बहुत अधिक अंडे खाने से विटामिन डी का अत्यधिक सेवन हो सकता है, जो कि आप समझ सकते हैं। मगर आप क्या बात दे कि अधिक विटामिन डी असल में घातक होता है, क्योंकि यह हड्डियों और अन्य अंगों को नुकसान पहुंचा सकता है, जैसे कि हड्डियों का कमज़ोर होना और कैल्शियम के स्तर में असंतुलन। इस कारण से अंडे कम मात्रा में खाएं। नंबर नौ, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएं। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में कई समस्या आती है, जैसे कि अपच, गैस और पेट की अन्य समस्याएं, और यह सभी समस्या अंडे खाने से होती है। असल में अंडे में सल्फर होता है, जो पाचन के दौरान गैस का कारण बन सकता है। इस कारण से दोस्त अंडे कम खाना चाहिए। नंबर दस, कैंसर का जोखिम। अगर अधिक मात्रा में अंडों का सेवन किया जाता है तो कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। दरअसल एक सहयोगी डॉक्टर ने बताया कि कुछ अध्ययनों ने सुझाव दिया है कि अत्यधिक अंडे का सेवन कुछ प्रकार के कैंसर के जोखिम को बढ़ा सकता है, जैसे कि प्रोस्टेट कैंसर। हालांकि इस पर अधिक शोध की आवश्यकता है, मगर फिर भी हमें खतरा नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि यह हमारे स्वास्थ्य की बात है।
नंबर ग्यारह, प्रोटीन की अधिकता। वैसे तो आपको पता है कि अंडे में ज़्यादा प्रोटीन होता है, मगर आपको बता दें कि अधिक प्रोटीन मानव के लिए उपयोगी नहीं है। दरअसल अत्यधिक प्रोटीन का सेवन शरीर में विभिन्न असंतुलन पैदा कर सकता है, जैसे कि नाइट्रोजन की अधिकता, जो किडनी के लिए हानिकारक हो सकती है। यह हड्डियों से कैल्शियम की हानि को भी बढ़ा सकता है। अत अंडे हमेशा कम मात्रा में खाना चाहिए। नंबर बारह, कार्डियोवैस्कुलर समस्याएं। ज्यादा अंडे खाने से उच्च रक्तचाप और अन्य कार्डियोवैस्कुलर समस्याओं का खतरा बढ़ सकता है। दरअसल अंडों में मौजूद कोलेस्ट्रॉल और संतृप्त वसा इन समस्याओं को बढ़ावा देते हैं। इसी कारण से डॉक्टर अंडे न खाने को कहते हैं। मगर आप मानते तो हो नहीं, मगर मेरी बात ज़रूर मानोगे, मुझे विश्वास है। अगर खाना है तो कम खाया करो, ओके। नंबर तेरह, जोड़ों की समस्याएं। ज्यादा अंडे खाने से आपको जोड़ों की समस्या हो सकती है। असल में अंडे में ज़्यादा प्रोटीन होता है और ज़्यादा प्रोटीन के सेवन से शरीर में यूरिक एसिड का स्तर बढ़ सकता है, जो गठिया और जोड़ दर्द का कारण बन सकता है। एक बात का ध्यान रहे कि अगर आप पहले से ही गठिया से पीड़ित हैं तो अंडों का सेवन हमेशा कम से कम करना चाहिए। नंबर चौदह, प्रजनन क्षमता पर प्रभाव। डॉक्टर के अनुसार कई बार अंडों से जुड़े रिसर्च हुए हैं और मेरे सहयोगी डॉक्टर रवि जी का कहना है कि कुछ अध्ययनों ने संकेत दिया है कि बहुत अधिक अंडे का सेवन पुरुषों में प्रजनन क्षमता को प्रभावित कर सकता है, मगर यह बात पूरी तरह से भी सही है, यह ज़रूरी नहीं है। मगर फिर भी हमें खतरा लेना ही क्यों है, हम कम अंडे खाकर काम निकाल लेंगे, तो इस बात का ध्यान रहे। नंबर पंद्रह, बायोटिन की कमी। एक बात और है कि अंडे ज़्यादा खाने से मानव में बायोटिन की कमी भी ज़्यादा होती है। असल में अंडे के सफ़ेद भाग में एविडिन नामक प्रोटीन होता है, जो बायोटिन, विटामिन बी सात के अवशोषण को रोकता है। बहुत अधिक अंडे खाने से बायोटिन की कमी हो सकती है, जिससे त्वचा, बाल और नर्वस सिस्टम की समस्याएं हो सकती हैं। इस कारण से अंडे कम खाना चाहिए। तो इस तरह से अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा अंडे खाता है तो उसे कुछ इस प्रकार के नुकसान हो भी सकते हैं और नहीं भी। मगर आपको स्वस्थ रहना है तो अंडे कम खाना शुरू कर दे। अब बताइए कि वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Okay bye.